हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z one Android mobile phone में आप नोटिफिकेशन sound setting को इनेबल कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये नोटिफिकेशन sound setting जो है इनेबल करने के बाद ये setting कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में setting पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। setting पेज ओपन कर लीजिए और आपको नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा sound का, sound पे सेलेक्ट करना है। अब आपको sound के इस पेज में नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन sound का, ठीक है। इस ऑप्शन पे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर डिफ़ॉल्ट notification sound का पेज ओपन हो जाता है। इसमें आपका पहले से नोन के ऑप्शन पे टिक मार्क लगा हुआ होगा इस तरीके से, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको नीचे की साइड ही काफ़ी सारी notification sound दे रखी है, इनमें से आपको किसी एक पे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको इसे नीचे ओके का बटन प्रेस कर देना है, ठीक है। तो आपकी इस तरीके से ये notification sound setting जो है इनेबल हो जाती है, ठीक है। अभी नोटिफिकेशन sound setting जो है इनेबल होने के बाद ये setting कैसे काम करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी नोटिफिकेशन रिसीव होगा, ठीक है, तो आपका मोबाइल फ़ोन ये वाली sound क्रिएट करेगा, ठीक है। तो जो भी आप नोटिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे, जो भी नोटिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे तो कोई भी नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे आएगा तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो वाली sound क्रिएट करेगा नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन रिसीव होने पे, ठीक है। तो ये setting कुछ इस तरीके से काम करती है इनेबल होने के बाद आपके Lava Z one Android mobile phone में। अब मैं आपको notification sound setting को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन का setting पेज ओपन करना है, ठीक है। setting पेज में सबसे ऊपर आपको ये सर्च setting का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन sound, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको ये टाइप कर देना है डिफ़ॉल्ट notification sound, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा, तो इसे सेलेक्ट करना है। इससे होगा क्या, आपका मोबाइल फ़ोन जो आपको डायरेक्टली इस setting पेज में लेकर आ जाएगा और इस setting को हाईलाइट करेगा। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस setting को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।